Hello दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है लकी कॉन यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जो सीरीज हमने स्टार्ट की है उस सीरीज का ये तीसरा वीडियो आज हम देखने जा रहे हैं। इससे पहले के दो वीडियोस में, सबसे पहले वीडियोस में हमने जाना संविधान का एक सामान्य परिचय, और जो दूसरा वीडियो है, दूसरा वीडियो कल आप लोगों ने देखा होगा, उस वीडियो में हमने जाना संविधान के भाग एक को। संविधान का भाग एक अपन एक मिनट में रिवाइज कर लेते हैं कि कल हमने भाग एक के बारे में क्या जाना है। तो जो भाग एक का शीर्षक है, टॉपिक है, उसका नाम है संघ एवं राज्य क्षेत्र। अब एक दो तीन चार अनुच्छेद क्रमशः देख लेते हैं एक मिनट में कि हमने कल क्या पढ़ा था। तो अनुच्छेद एक में लिखा है भारत राज्यों का संघ होगा, यूनियन होगा, जैसा कि हम कल डिस्कस कर चुके हैं। संघ तीन प्रकार के होते हैं, कन्फेडरेशन, फेडरेशन और यूनियन। तो हम यूनियन है, भारत राज्यों का यूनियन होगा। अनुच्छेद दो, अनुच्छेद दो में लिखा है कि संसद के पास शक्ति है कि वो विदेशी राज्यों को भारत देश की सीमा के भीतर शामिल कर सकती है। अनुच्छेद तीन में लिखा है कि संसद को शक्ति है कि संसद भारत देश की सीमा के भीतर के राज्यों को व्यवस्थित या सीमा परिवर्तन कर सकती है। अनुच्छेद चार में लिखा है कि जब संसद अनुच्छेद दो और तीन का प्रयोग कर रही होगी उस समय राष्ट्रपति को विरोध करना बहुत आवश्यक नहीं माना जाता, या आसान भाषा में लिखा है उसमें कि राष्ट्रपति साइन उस बिल पर करेंगे ही। अब यहाँ से आगे हम चलेंगे भाग दो की तरफ। भाग दो में दोस्तों अनुच्छेद पांच से, चूंकि भाग एक अनुच्छेद चार में खत्म हो गया था, तो अब जो अनुच्छेद अगला भाग है वो अनुच्छेद पांच से स्टार्ट होगा। तो अब हम देखते हैं कि अनुच्छेद पांच से लेके ग्यारह तक के बीच में जो भाग दो है उसका शीर्षक है नागरिकता। दोस्तों, संविधान की खूबसूरती भी आप इस स्टडी के दौरान देखते चलेंगे, हमारे देश की खूबसूरती, हमारे संविधान की खूबसूरती। संविधान के पहले भाग में हमने जाना कि हम जहाँ पे रहते हैं वो जमीन, वो भूमि कैसे व्यवस्थित होगी, कैसे राज्यों में विभक्त होगी, कैसे जिलों में, ग्राम पंचायतों में विभक्त होगी। अब अगले भाग में व्यवस्थित तरीके से लिखा है कि इस जमीन पर, इस देश पर रहेगा कौन। तो इसलिए भाग दो का शीर्षक है नागरिकता। अब हम आगे एक एक करके अनुच्छेद वाइज पांच से स्टार्ट होगा भाग दो और भाग अनुच्छेद ग्यारह तक चलेगा। एक एक करके देखते हैं। अनुच्छेद पांच में लिखा है नागरिकता किसको मिलेगी? अब पूरे भाग दो में हमें नागरिकता समझना है, तो अनुच्छेद पांच में लिखा है प्रारंभ से नागरिकता। अनुच्छेद पांच तीन तरीके से भारत के लोगों को नागरिकता देता है। थोड़ी सी एक मिनट में हम स्पष्ट कर लें कि नागरिकता होती क्या है। तो एक ऐसा विशेष अधिकार जो उस देश के ही नागरिकों को मिलता है, और यदि कोई दूसरे देश से आके रह रहा है तो कुछ ऐसे अधिकार हैं, कुछ विशेष अधिकार हैं जो उन लोगों को नहीं मिलते। तो ऐसे लोग जो इस भाग दो के सभी अनुच्छेदों के भीतर की किन्हीं न किन्हीं शर्तों को पूरी करते हैं, ऐसे लोग भारत के नागरिक कहलाते हैं। तो आप इन सभी अनुच्छेदों को देखिए और एक बार क्लियरिफाई करिए कि क्या आप इनमें से किसी एक शर्त को पूरा करते हैं। यदि आप करते हैं तो बेशक आप भारत के नागरिक हैं। चलिए अनुच्छेद पांच की बात करते हैं। अनुच्छेद पांच कहता है प्रारंभ से नागरिकता, और नीचे तीन बातें लिखता है। सबसे जो पहली बात है वो ये है कि आपका जन्म भारत में हुआ हो। पहली बात ये हो गई कि आप खुद ही भारत में जन्म लिए हों। जो दूसरी बात अनुच्छेद पांच कहता है कि आपके माता या पिता का जन्म भारत में हुआ हो तो आपको भारत की नागरिकता आसानी से मिल जाएगी। जो तीसरी बात है अनुच्छेद पांच की, वो ये है कि आप संविधान लागू होने से छह महीने पहले यदि भारत में आ गए हैं तो आपको एकदम आसानी से अनुच्छेद पांच के तहत नागरिकता दे दी जाएगी। अब अनुच्छेद छह की बात करते हैं। अनुच्छेद छह उस समय के भारत और पाकिस्तान के नागरिकों के लिए बनाया गया था कि जो लोग बहुत लंबे समय से पाकिस्तान में रह रहे हैं, विभाजन से यदि वो लोग भारत में आना चाह रहे हैं तो उनके लिए एक परमिट रूल तैयार किया गया। दोनों देशों की गवर्नमेंट एक परमिट रूल बना ली कि आप अपने देश की गवर्नमेंट से लिखवाइए कि हाँ, हम अपनी मर्जी से इस देश छोड़ के उस देश को जाना चाहते हैं। तो जिस देश को आप छोड़ रहे हैं, आप दोनों के लिए ये रूल था, परमिट रूल भारत वालों के लिए और पाकिस्तान वालों के लिए भी। यदि उस तरफ से यहाँ आना है तो आपको वहाँ की गवर्नमेंट से लिखवा के एक फॉर्म यहाँ की गवर्नमेंट में सबमिट करना होगा, तब आपका ये परमिट सबमिट हो जाएगा और छह महीने आपको देखेंगे वो लोग कि आप हमारे देश के लिए ठीक रहेंगे कि नहीं रहेंगे। ये काम गृह मंत्रालय तब भी कर रहा था और आज भी ये काम गृह मंत्रालय करता है। तो अनुच्छेद छह में परमिट रूल की चर्चा की गई है। अब हम बात करेंगे अनुच्छेद सात की। अनुच्छेद सात अनुच्छेद छह का एकदम उल्टा है। आप भारत में रह रहे थे, आपने सुना कि विभाजन होने वाला है, आप चले गए पाकिस्तान, लेकिन अब वहां जाके आपको लग रहा है कि नहीं, यहाँ ठीक नहीं, हमें फिर से जाना है। तो एक बार फिर से हमारे देश की खूबसूरती देखिए कि यदि आपसे गलती हो गई है, आवेश में आपने कुछ गलत फैसला ले लिया है, आप पाकिस्तान चले गए हैं, आपको अफसोस है, आप फिर से हमारे देश आना चाहते हैं, तो आपके लिए अनुच्छेद सात मदद करेगा, आपको अनुच्छेद सात के हिसाब से नागरिकता मिल जाएगी। तो यहाँ तक हमने जाना अनुच्छेद पाँच, छह और सात। अब हम आगे बात करेंगे अनुच्छेद आठ की। अनुच्छेद आठ एक अच्छा अनुच्छेद है। इसमें लिखा है कि आप विदेश जा सकते हैं, तीन आधार होंगे, या तो आप पर्यटन के लिए जा सकते हैं, घूमने फिरने। दूसरा जो आधार है वो है आप नौकरी करने जा सकते हैं, आप किसी बिजनेस के सिलसिले से जा सकते हैं, आप कोई जॉब करने जा सकते हैं। और जो तीसरा आधार आप देख पा रहे होंगे वो तीसरा आधार है शिक्षा। आप अनुच्छेद आठ की मदद से पर्यटन, व्यवसाय, नौकरी या शिक्षा के आधार पर विदेश जा सकते हैं, लेकिन एक शर्त पर, आपको पासपोर्ट और वीजा अपना बनवाना पहले पड़ेगा। पासपोर्ट और वीजा क्या है आप सब लोगों ने सुना जरूर होगा, लेकिन इसकी एकदम डिटेल जानकारी मैं अगले वीडियो में आपके लिए लेके आऊंगा। सिर्फ पासपोर्ट और वीजा पे, ये दोनों क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, कहाँ का वीजा कैसे बनता है, ये सारा मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल अनुच्छेद आठ की हम बात करते हैं। उसमें लिखा है कि आप विदेश जा सकते हैं, आपकी नागरिकता में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप वहां जाके काम कर सकते हैं। यदि आप हस्बैंड वाइफ हैं, आप वहां जाके काम कर रहे हैं विदेश में, आपको कोई बच्चा होता है तो उसको भी भारत की नागरिकता दी जाएगी, अनुच्छेद आठ में ऐसा लिखा है। अब हम बात करेंगे अनुच्छेद नौ की। जब हमारा संविधान कुछ आज़ादी देता है, कुछ स्वतंत्रता देता है, तो साथ ही कुछ पाबंदियां भी लगाता है। अनुच्छेद नौ में हमारे संविधान निर्माताओं ने एकदम साफ साफ लिखा है कि आप अपने काम से विदेश जाइए, घूमिए, पढ़िए, काम करिए, लेकिन आपने किसी अन्य देश की नागरिकता यदि ले ली तो हम अपने देश से आपकी नागरिकता हटा देंगे। अनुच्छेद आठ आपको स्वतंत्रता देता है और अनुच्छेद नौ आप पे कुछ उपयुक्त रिस्ट्रिक्शन लगाता है, कुछ अनुबंध लगाता है, ताकि कुछ ऐसा गलत ना हो सके। इसका दुरुपयोग कर सकते थे हम कि हम यहाँ की भी नागरिकता ले लें, वहाँ की भी नागरिकता ले लें, इससे कुछ गलत काम हो सकते थे। तो इसको रिस्ट्रिक्शन के तौर पे हम देख सकते हैं अनुच्छेद नौ को। अब अनुच्छेद दस की बात करते हैं और एकदम आसान भाषा में समझते हैं कि अनुच्छेद दस हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद दस में लिखा है देश वालों के या नागरिकों की नागरिकता की सुरक्षा की जिम्मेदारी संसद और गृह मंत्रालय की होगी। इस अनुच्छेद को थोड़ा और अच्छे से समझने की जरूरत है। हमारी देश की सरकार पांच साल के लिए आती है, पांच साल के बाद सरकारें बदल जाती हैं। तो ऐसा हो सकता है, जनरली होता ही है कि यहाँ विपक्ष वाला सिस्टम चलता है कि एक सरकार की विपक्षी सरकार होती है। तो ऐसा हो सकता है कि जब कोई सरकार रूल कर रही हो तो अपने विपक्ष वालों की नागरिकता ही कैंसिल कर दे। नागरिकता ही तो मूल ताकत है ना। आप अपने देश में बाइक चला सकते हैं, कार चला सकते हैं, बैंक में खाता खुला सकते हैं, वैकेंसीज में फॉर्म भर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप इस देश के नागरिक हैं। यदि आपसे इस देश की नागरिकता ही छीन ली जाए तो आप फिर कोई काम नहीं कर पाएंगे। तो अनुच्छेद दस एकदम मजबूती से आपकी नागरिकता की सुरक्षा करने के लिए जिम्मेदारी संसद और भारत के गृह मंत्रालय को देता है कि जब तक नागरिक कोई जघन्य अपराध न करे, ऐसा अपराध जिससे पूरे देश को हानि हो रही हो, पूरे देश की एकता, अखंडता और संप्रभुता को नुकसान पहुंच रहा हो, तब तक आप उस व्यक्ति की नागरिकता नहीं छीन सकते। तो एक और सलाह मेरी तरफ से सरकार को रहेगी कि जो जघन्य अपराध वाले कुछ आरोपी होते हैं, सबकी इच्छा रहती है कि इन्हें बहुत गलत, इन्होंने बहुत गलत काम किया, इन्हें कड़ी सी कड़ी सजा मिले। एक मेरी सलाह है गृह मंत्रालय को और भारत के न्याय विभाग को कि यदि आप कुछ ठीक एकदम सटीक उसका दंड देना चाहते हैं बड़े अपराधी जैसे गैंग रेप और भी कई सारे अपराधी हैं, यदि इनको आप दंड देना चाहते हैं तो सिर्फ इनकी नागरिकता छीन लीजिए, क्योंकि यदि इनकी नागरिकता छीन लेंगे तो कहीं इनका बैंक में खाता नहीं खुलेगा, कहीं ये रिपोर्ट नहीं करा सकते, इनका आधार कार्ड नहीं रहेगा, कोई रूम किराए से नहीं देगा, कोई जमीन नहीं खरीद सकते हैं, एकदम इनकी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी और आपने कोई प्रताड़ना भी नहीं दी। तो ये मेरी सलाह है गृह मंत्रालय से कि ऐसा भी किया जा सकता है। अब लास्ट लास्ट में हम बात करेंगे अनुच्छेद ग्यारह की। अनुच्छेद ग्यारह सिर्फ प्रिकॉशन है, क्योंकि जब हमारा संविधान लिखा जा रहा था तब उन्नीस सौ पचास का दौर चल रहा था और लिखा कब के जा रहा था, एक लंबे समय के लिए लिखा जा रहा था। तो अनुच्छेद ग्यारह में सिर्फ आसान भाषा में लिख दिया गया है कि ये जो नियम है ये हम सिर्फ आज के लिए बना रहे हैं, भविष्य में या आने वाले समय में नागरिकता में संशोधन की जरूरत निश्चित पड़ेगी, तो इस अधिनियम में संशोधन संसद गृह मंत्रालय की मदद से कर सकेगा। तो इस प्रकार हमने देखा भाग दो नागरिकता में अनुच्छेद पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। आशा करता हूँ कि भाग एक की तरह आपको भाग दो भी समझ में आया होगा। भाग दो में हमने जमीन के बारे में जाना, भाग एक में हमने जमीन के बारे में जाना और भाग दो में उस जमीन में रहने वाले नागरिकों के बारे में जाना। अब हम तीसरे भाग में जानेंगे, भाग तीन के बारे में चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। फिलहाल के लिए शुक्रिया, thank you.